हैप्पी होम फाउंडेशन के डायरेक्टर खुशबू ठाकुर ने अपने जन्मदिन को खास अंदाज में मनाया। गरीब बच्चों को पठन पाठन सामग्री और चॉकलेट देकर मानवता को दर्शाते हुए बच्चों के साथ अपना जन्मदिन मनाया। छपरा के टेक निवास में नौ दिवसीय संगीतमय श्री राम कथा आयोजन का शुभारंभ शोभा यात्रा के साथ की गई। प्रत्येक वर्ष महादेव सेवा समिति द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। शोभा यात्रा में हजारों की संख्या में श्रद्धालुओं ने भाग लिया। हाथी घोड़े बैंड बाजे से सुसज्जित शोभा यात्रा नगर भ्रमण करते हुए तालाब किनारे पहुंची, जहां जलभरी की गई। उसके बाद शोभा यात्रा पूजा स्थल पहुंची। आयोजकों ने बताया कि इस कलयुग में इस राम नाम लेने से ही कल्याण होगा, इसलिए क्षेत्र व देश शांति के लिए प्रत्येक वर्ष राम कथा का आयोजन किया जाता है। सारण के मशरक प्रखंड क्षेत्र के चांदबरवा क्रीड़ा मैदान पर चल रहे बजरंग क्रिकेट क्लब के द्वारा आयोजित फाइनल मैच में बहरौली और चांदबरवा के बीच खेला गया, जिसमें टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए चांदबरवा की टीम ने 16 ओवर में 141 रन बनाए। वहीं लक्ष्य को पीछा करते हुए बहरौली की टीम ने तेरहवें ओवर में ही चार विकेट खोकर मैच को आसानी से जीत ली। इसके पहले मैच का विधिवत उद्घाटन बहरौली मुखिया अजित सिंह ने फीता काट कर किया। जन सुराज पदयात्रा के 141वें दिन की शुरुआत सिवान के जीरादेई पंचायत स्थित धज्जू सिंह उच्च विद्यालय में सर्वधर्म प्रार्थना से हुई। इसके बाद प्रशांत किशोर सैकड़ों पदयात्रियों के साथ जीरादेई से पदयात्रा के लिए निकले। आज जन सुराज पदयात्रा जमापुर, चंदौली, गंगौली, मझवलिया, सरहरवा, सिमारा होते हुए मैरवा प्रखंड अंतर्गत इंग्लिश पंचायत के कोल्हुआ दरगाह स्थित जन सुराज पदयात्रा शिविर में रात्रि विश्राम के लिए पहुंची। प्रशांत किशोर की पदयात्रा का सिवान में आज चौदहवां दिन है। वे जिले में 15 से 20 दिन और रुकेंगे और इस दौरान वे अलग अलग गांव और प्रखंडों में पदयात्रा के माध्यम से जनता के बीच जाएंगे। उनकी समस्याओं को समझकर उनका संकलन कर उसके समाधान के लिए ब्लू प्रिंट तैयार करेंगे। मढ़ौरा के रामपुर उच्च विद्यालय में क्रिकेट खेल का मंच क्रिकेट समाप्त होते ही बारबलाओं के ठुमके में बदल गई और मंचासीन मुख्य अतिथियों के हटते ही हाथों में ट्रॉफी लिए क्रिकेट की खिलाड़ियों ने भी खूब ठुमके लगाए। एक तरफ आम से खास और सरकार तक भोजपुरी से अश्लीलता को दूर रखने की पहल में जुटी है, तो वहीं भोजपुरी की अश्लीलता अब क्रिकेट मैदान तक पहुंच गई, जहां रामपुर पंचायत के खिलाड़ियों ने जीत दर्ज करते ही कमेंट्री मंच पर ही भोजपुरी के फूहर गीतों पर थिरकते हुए नजर आए। सारण के मसरक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में एम्बुलेंस सेवा में ईएमटी पद पर कार्यरत कर्मचारी को रविवार को सड़क दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल हालात में इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मशरक में पहुंचाया गया, जहां उसकी पहचान सिवान जिले के गोरिया कोठी थाना क्षेत्र के दुधरा गांव निवासी बुलेट सिंह पिता छबीनाथ सिंह के रूप में हुई है।
मांझी के मझनपुरा गांव निवासी अवधेश सिंह के पुत्र तथा सेना के जवान सूर्यकांत सिंह उर्फ गोलू शनिवार की सुबह आखिरकार जीवन की जंग हार ही गए। बताते चले कि मृतक जवान पिछले 22 दिसंबर को यूपी के ठेकहा गांव स्थित अपनी बहन के घर से मुलाकात कर बुलेट से वापस अपने घर लौट रहे थे। इस दौरान अज्ञात वाहन की चपेट में आने से वह बुरी तरह जख्मी हो गए। दुर्घटना में बुरी तरह जख्मी जवान को यूपी की बलिया पुलिस ने तत्काल मांझी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया। बाद में परिजनों ने बेहतर इलाज के लिए उसे पटना में एडमिट कराया। तब से सेना के जवानों की निगरानी में लगातार उनका इलाज चल रहा था। इसी क्रम में शनिवार की सुबह उन्होंने दम तोड़ दिया। महाशिवरात्रि के अवसर पर मांझी के नचाप स्थित रिद्धि सिद्धि सेंट्रल स्कूल परिसर में दीक्षांश ई लर्निंग ऐप का भव्य उद्घाटन दीप प्रज्वलित कर किया गया। इस कार्यक्रम को मुख्य अतिथि महाराजगंज सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया। इसके साथ ही दीक्षांश ऐप को प्ले स्टोर पर अपलोड किया गया, जिसमें कोई भी छात्र कहीं से इसे डाउनलोड कर अपने मोबाइल टैब और लैपटॉप के माध्यम से घर बैठे उच्च शिक्षा ग्रहण कर सकता है।